दोस्तों, आप कैसे हैं? उम्मीद है, आप अच्छे होंगे? आपकी जीवन यात्रा का संघर्ष सभी के लिए सामानने होता है. इस यात्रा में हमें अकेले होने की घड़ी आती है, जब हम किसी समस्या का समाधान ढूंड रहे होते हैं. भगवान श्रीकृष्ण के जीवन से हमें सिखने को कई महत्वपूर्ण सिख हैं, जिनमें अकेले होने में शक्ति का अनुभव करना भी शामिल है. भगवान श्रीकृष्ण ने अपने जीवन में कई बार अकेले होने का सामना किया और उन्होंने इसे मान्य करके समस्याओं क समाधान निकाला। एक ऐसा उदाहरण है जब उन्होंने गोकुल में अपने साथियों के साथ खेलते समय मक्खन चोरी करते हुए पकड़ा गया। इस समय वे बहुत ही छोटे थे लेकिन उन्होंने अपनी अकेलापन में भी अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया और समस्या का स समाधान निकाला। भगवान कृष्ण ने अपने जीवन के अन्य संगर्शों में भी अकेले होने का अनुभव किया। जैसे की मान्यता है कि उन्होंने कांस जैसे दुष्ट राजा के खिलाफ लड़ा और उसे परास्त किया। उनके इस उदाहरण से हमें यह सिखने को मिल क्योंकि यह हमें अपनी सामर्थियों का परिचय दिलाता है। जब हम अकेले होते हैं तो हमें अपने आत्मा की बात सुनने का समय मिलता है और हम अपने लक्षियों की ओर बढ़ सकते हैं। अकेले होने का मतलब यह नहीं है कि हमें हमेशा अकेले रहना चाहिए बलकि यह मत आत्म समवाद अपने साथियों के साथ मिलकर और उनसे सहयोग मांग कर आप भी समस्याओं का समाधान निकाल सकते हैं। 4. आत्म संयम अपने विचारों और क्रियाओं पर नियंत्रण बनाए रखें। भगवान कृष्ण की तरह आत्म संयम बनाये रखने से हम समस्याओं का समाधान निकाल सकते हैं। संक्षेप में कहें टो, भगवान कृष्ण का जीवन हमें अकेले होने में शक्ति का महत्व बताता है। यह हमें यह सिखाता है कि हमारे अकेला फन में हमारी अत्मा की गहराईयों में छुपी शक्तियों का पता लगाने का मौका होता है और हम समसियाओं का समाधान निकाल सकते हैं यदि हम भगवान कृष्ण की तरह साहसिक होते हैं, तो हम अपने जीवन के हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त कर सकते हैं. इसलिए, अकेले होने में शक्ति का अनुभव करें और अपने जीवन के हर पहलू में सफल हों। ये है आपके लिए आत्म विकास और सफलता की ओर एक महत्वपून कदम होगा। अकेले होने में शक्ति का अनुभव करने के अधिक उपाए। भगवान कृष्ण की तरह सकारात्मक सोच अपनाएं। किसी भी समस्या को नकारात्मकता से नहीं देखें, बलकि उसमें संभावनाओं को खोजें। आपकी आत्मा आपका सबसे बड़ा साथी है। इसे जानने और समझने का समय दें, उसकी गहराईयों को समझने का प्रयास करें। साथ, निरंतर उन्नती भगवान कृष्ण की तरह निरंतर उन्नती का प्रयास करें। आत्मसंयम और साहसिक्ता के साथ आप अपने लक्षियों को प्राप्त कर सकते हैं। एट, संघर्ष का स्वागत संघर्षों का स्वागत करें, क्योंकि ये आपके अकेले होने के समय के महत्वपूर्ण हिस्से हैं। संघर्ष से ही हम सीखते हैं और समस्याओं का समाधान निकालते हैं। 9. आत्मात्मियता अपने आत्मात्मियता को नश्ट नहीं करें, ये आपके अकेले होने के समय को खराब कर सकता है खुद के साथ मित्र बने और खुद की तारीकों की देख भाल करें भगवान कृष्ण की तरह समय का महत्व समझें समय का सही इस्तिमाल करने से हम अपने लक्षियों को प्राप्त करने में सफल हो सकते हैं। भगवान कृष्ण के उदारण से हमें यह सिखने को मिलता है कि अकेले होने में हमारी सबसे अधिक शक्ति छिपी होती है। हमें अपने आत्मा के साथ मिलकर समस्याओं का समाधान निकालना होता है और हमें समस्याओं का समाधान निकालने के लिए साहसिक होना होता है। इसके अलावा हमें समय का महत्व समझना होता है और निरंतर उन्नति का प्रयास करना होता है। अकेले होने में शक्ति का अनुभव करना आत्म समर्पन का मार्ग है, जो हमें अपने लक्षियों और सपनों को प्राप्त करने में मदद करता है। इससे हम अपने जीवन के हर क्षण को महत्व पूर्ण बना सकते हैं और सफलता की ओर आगे बढ़ सकते हैं। इसलिए अकेले होने में शक्ति का अनुभव करें और अपने जीवन को सफल बनाएं। इस प्रेरणास्पद विचार से हम समय का महत्व जान चुके हैं और अकेले होने में शक्ति का महत्व समझेमी हैं। अगर आप हमारे साथ इस सफलता की यात्रा पर जुड़ना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हर दिन नई प्रेरणास्पद वीडियो पाएं। साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि हम सभी सफलता की ओर आगे बढ़ सकें।